नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Yfm security में। दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसे तरीके के बारे में बताने वाला हूं जिसका आप यूज़ करके आईपी कैमरे में एक अलग तरह की परेशानी हो रही है, खासकर डीवीआर को ऑनलाइन करते समय। सॉरी, मैंने डीवीआर कह दिया, NVR में क्या हो रहा है कि आपका कई बार जो है फर्मवेयर अगर कंपेटेबल नहीं हो रहे हैं तो आपके स्क्रीन में सब कुछ दिख रहा, प्लेबैक दिख रहा, मगर जब ऑनलाइन कर रहे हैं तो वहाँ पर ऑफलाइन कुछ कैमरे दिख जाते हैं, कुछ कैमरे अनअवेलेबल दिख जाते हैं। ऐसी स्थिति में आपके पास तत्काल क्या सॉल्यूशन है वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन इससे पहले मैं आपको channel 0 के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे दूं कि channel 0 है क्या और channel 0 का किस तरह से आप फ़ायदा उठा सकते हैं, इसके क्या प्रोस है, इसके क्या कॉन्स है और ये टेक्नोलॉजी आपके लिए वरदान कैसे है। पहले इन चीज़ों को समझ लेते हैं, क्योंकि channel 0 के बारे में आप सभी जान तो रहे होंगे, समझ भी रहे होंगे, लेकिन क्या आप channel 0 को यूज़ कर रहे हैं प्रोफेशनली? नहीं कर रहे। अगर नहीं कर रहे हैं तो ये वीडियो आपको उसे यूज़ करने के लिए मजबूर कर देगा। चलिए सबसे पहले इसका समझ लेते हैं कि channel 0 है क्या। channel 0 एक ऐसा माध्यम है जिसके द्वारा एक ही कैमरे के स्क्रीन में आपके सभी कैमरे दिखाई पड़ते हैं। जैसे कैमरा नंबर 1 2 3 4 करके आपका अलग अलग कैमरा का स्क्रीन खुलता है, आपके एक ही स्क्रीन में सारे कैमरे दिखाई पड़ेंगे। जी हाँ, ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी। सबसे पहला फायदा आपको मिलता है कि यहाँ पर अगर आपका इंटरनेट स्लो चल रहा है, जैसे कई लोग हॉटस्पॉट से अपने डीवीआर को ऑनलाइन करते हैं या NVR को ऑनलाइन करते हैं, ऐसी स्थिति में कई जगह पर ब्रॉडबैंड नहीं है, तो ऐसी स्थिति में उनको नेटवर्क की स्पीड जो है काफ़ी स्लो होती है। अगर स्लो स्पीड है तो ऐसी स्थिति में आपके लिए channel 0 काफ़ी बेहतरीन हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर कम बैंडविड्थ की स्पीड में भी सही आपको पिक्चर क्वालिटी देखने को मिलती है। इसके बाद एक ही स्क्रीन में आपके सारे कैमरे देखते हैं तो अलग-अलग जगह पर आपका नेटवर्क का खर्च नहीं होता, तो इसके कारण भी नेटवर्क के जो है बचत होती है, जो स्पीड है वो कम में भी आपको अच्छी तरह से दिखाई पड़ते हैं। इसके बाद ये जो channel 0 सिस्टम है ये उसी स्क्रीन को शेयर करता है जो आपके एलईडी मॉनिटर या टीवी पे चल रहा होता है। जी हाँ, ये सिर्फ स्क्रीन को शेयर करता है। अब आपके स्क्रीन में जो हरकतें हो रही है, अगर आपके स्क्रीन में आपका थ्री बाय थ्री का सेलेक्ट किया है तो वो आपको दिखेगा, स्क्रीन रेशियो अगर फोर बाय फोर का है तो वो आपको दिखेगा। तो इस तरह से जो है आपके स्क्रीन में क्या चीज़ें चल रही हैं वो आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद अगर कोई प्लेबैक देख रहा है आपके स्क्रीन में तो वो आपको दिखेगा, अगर कोई कुछ और कर रहा है तो वो आपको दिखेगा। तो इससे आपको क्या फ़ायदा हो जाएगा कि स्क्रीन में क्या चीज़ें चल रही हैं, क्या हरकतें हो रही हैं, वो भी आपको दिख जाएगा channel 0 के इस सेटिंग से। इसलिए channel 0 का फ़ायदा ज़रूर उठाएं। channel 0 एक काफ़ी अच्छी चीज़ है, एक अच्छी टेक्नोलॉजी है जो हर कंपनी ने अपने हिसाब से अपने NVR या डीवीआर में इनबिल्ट किया है। चलिए अब थोड़ा सा इसके नुकसान के बारे में भी जान लेते हैं, क्योंकि आप टेक्नीशियन हैं या फिर अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो इसके नुकसान को भी समझ लीजिए। हर चीज़ का फ़ायदा नुकसान होता है, तो इसका नुकसान आप समझ लीजिए। इसे आप शेयर नहीं कर सकते हैं। जैसे कि डिवाइस को आप शेयर करते हैं, कई बार आपने 2 या 3 कैमरे को आपने शेयर किया, आप नहीं चाहते कि बाकी कैमरे शेयर हो, अपने हिसाब से कैमरा शेयर करते हैं, अपने हिसाब से परमिशन देते हैं। लेकिन यहाँ पर ये चीज़ें नहीं होगी, इसमें एडमिन ही देख सकता है, वो कोई और नहीं देख सकता है। अगर किसी और को देखना है तो उसी यूज़र आईडी पासवर्ड से को यूज़ करना होगा। इसे आप डिवाइस को शेयर नहीं कर सकते।
ये आप नोट कर लीजिएगा, इस डिवाइस को आप शेयर नहीं कर सकते हैं। बाकी चीज़ें शेयर हो जाएगी, channel 0 शेयर नहीं होगा। इसके बाद आप प्लेबैक नहीं देख सकते। ऑनलाइन में आप प्लेबैक देखना चाहते हैं तो आप नहीं देख सकते, channel 0 में प्लेबैक नहीं दिखेगा, क्योंकि आपके स्क्रीन में जो चीज़ें हो रही हैं सिर्फ वही आपको दिखेगा। ये एक स्क्रीन शेयरिंग प्लेटफॉर्म आप समझ लीजिए तो फिर बेहतर होगा। इसके बाद बात आप ऑनलाइन में आप देखते होंगे कि बेसिक में आपका चल रहा है तो उसे आप एचडी में सिलेक्ट करते हैं, या फिर आप इसको सब स्ट्रीम से मेन स्ट्रीम में देखना चाहते हैं, हाई क्वालिटी में देखना चाहते हो तो आप सिलेक्ट करते हैं। लेकिन यहाँ पर यह पॉसिबल नहीं है, ये आपका जिस स्ट्रीम में चल रहा है वही स्ट्रीम में चलेगा। हाँ, आपको ज़्यादा क्वालिटी चाहिए तो आपको जो बैंडविड्थ सेट करते हैं, बीट रेट सेट करते हैं, channel 0 के सेटिंग्स में जाकर जो लाइव व्यू में आपको देखने को मिलता है, वहाँ पर जाकर channel 0 के सेटिंग्स में आप बीट रेट बढ़ा लीजिए तो आपको हाई क्वालिटी देखने को मिलती है, तो आप वहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको लो क्वालिटी देखनी है, स्पीड कम है तो वहाँ पर लो कर सकते हैं, बीट रेट को कम कर सकते हैं, सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी। तो इस तरीके से आप channel 0 का फ़ायदा उठा सकते हैं। आपको डीवीआर NVR के सेटिंग्स के साथ साथ आपको अपने ऐप में भी channel 0 के सेटिंग्स को इनेबल करना होगा, जिस ऐप में आप देख रहे हैं तो ही आप इसे यूज़ कर सकते हैं। अब आते हैं मुद्दे की बात। आप जब भी डीवीआर NVR को ऑनलाइन कर रहे होते हैं तो ऐसी स्थिति में आप देख रहे होंगे कुछ कैमरे नहीं चल रहे, NVR के कुछ कैमरे नहीं आ रहे, खासकर NVR IP कैमरे में ये प्रॉब्लम आपको देखने को मिलती है। वहां पर आप फंस जाएंगे, पार्टी कहेगा कि यार मेरे मोबाइल पर नहीं चल रहा है, आप इसे सॉल्यूशन कीजिए तब पेमेंट देंगे। ऐसी स्थिति में आप उन्हें channel 0 के सेटिंग्स करके उनको लाइव व्यू दिखा सकते हैं। वो लाइव व्यू देखने लगेंगे तो वो आपका प्रॉब्लम लगभग सॉल्व हो जाएगा। फिर आप दूसरे दिन आकर आप फर्मवेयर अपग्रेड कर दें ताकि ये सारे कैमरे कंपेटेबल हो जाए, फिर वो प्लेबैक वगैरह भी देख सकते हैं। तो ये फ़ायदा आपको मिल सकता है channel 0 के सेटिंग्स से, क्योंकि कई बार कई ऐसे टेक्नीशियन हैं जिनको ये टेक्नोलॉजी समझ में ही नहीं आ रही और उनको दिक्कत आ रही है, वो लोग काफ़ी परेशान हो रहे हैं। काफ़ी कमेंट आते हैं, कुछ लोग गालियां भी देते हैं, यार कंपनी ये क्या कर रही है, कंपनी इस तरह से सिस्टम टफ सिस्टम क्यों बनाती है, तो ये प्रॉब्लम आती है। तो ऐसी स्थिति में आप channel 0 की सेटिंग्स को यूज़ कर लीजिए, आपके लिए आसान हो जाएगा, क्योंकि कंपनी अभी सर्विस बेहतर तरीके से कोई भी कंपनी नहीं दे रही। तो इसका फ़ायदा आप उठाइए, आपको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा। उम्मीद करता हूं कि channel 0 के सेटिंग्स आपको आसानी से समझ में आ गई होंगी और इसका फायदा आप उठा लेंगे। चैनल को subscribe जरूर कर दीजिए दोस्तों, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।